अस्टामुलेकूम जीतो स्टूरेंट्स हमने अपनी पिछली वीडियो के अंदर लाउफ, मैस, एक्शन और उसकी डेरिवेशन को स्टेडी किया था आज हम उस डेरिवेशन से रिलेटिड अपनी कुछ एक्जाम्पल्स को लिखते हैं आपर एक्जाम्पल्स करते हैं हम उस डेरिवेशन से रिलेटिड तो 10th क्लास हमारी एकेमिस्ट्री का जो है लेक्चर है और चैप्टर जो है हमारा वो फर्स चैप्टर है एक्विलिब्रियम कónstant ठीक है यह constant मैं मैं small लिखता हूं anos. अनुए तीन याम्पल्स यह दिख सकते हो ठीक है पूरा बल्ड्य है एक्विलिब्रियम कॉस्ट्रेट्ण्छ और जो टोपिक है हमारा वह हमारा जो topics है वो है derivation या derive equilibrium constant derive equilibrium derive equilibrium constant expression constant derive equilibrium constant expression for the following reactions हम कुछ reactions देखते हैं for the following reactions ठीक है यह हमारा टॉपिक है तो इस टॉपिक को जो है हम देखते हैं हमारी examples हैं हमने कहा था law of mass action के अंदर के जितने भी हमारे पास reversible reaction है जब हमने इसकी derivation देखी फिर हमने कहा कि जितने भी हमारे पास derivation जो reversible reaction होते हैं उसको हम उस expression से denote करते हैं expression कौन सा है हमारे पास हमने केसी की value find find यहां पर उसको तोबारा से रिख लेते हैं केसी की value जो है यह किसके बराबर होती है reactants की जानिब जोशी है वो nominator में परोड़क्ट की जानिब अशे nominator में आजाएंगे और reactants की जानिब जोशी है वो denominator denominator में आ जाएंगे और हमने यह कहा था कि इनके साथ जो number of moles हैं वो इनके क्या बनेंगी number of moles coefficient लिख देते हैं CO EWF आपको समझा जाने चाहिए यह क्या है coefficients हमने जो इनके साथ है वो हमने यहां पर लिख लिए यह हमारे पास एक expression है इस expression से हम क्या करते हैं अपने कुछ reactions हैं हम लिखते हैं अब nitrogen जो है हमारे पास एक reaction है जिसके अंदर nitrogen gas oxygen gas से react करके एक reversible reaction है यह nitrogen monoxide gas बनाती है इसको हम ऐसे लिखेंगे 2NO यह हमारे पास एक reaction है इस reaction के लिए हमने equilibrium constant जो है उसको उसका expression लिखना है आप जानते हैं हम लिख सकते हैं यहांपन इसको solve करने के लिए के rate of forward reaction इसका आगे जो हम solution लिखते है rate of forward reaction जो है वो बराबर होता है RF के मतलब इसको rate of reaction को हम RF लिख सकते हैं जो के directly proportional है forward reaction में हमारे पास nitrogen gas है और oxygen gas है यह इनी के जो है वो directly proportional हम लिखेंगे nitrogen N2 and oxygen के लिखेंगे O2 ठीक है अब rate of forward reaction proportionality का साइन खतम के हमारे पास constant है चुके forward as a small app लगा देंगे हमारे पास आजाएगा N2 and O2 ठीक हो की बार इसी तरह से हम हमारे अम लिख लेते हैं rate of rate of reverse reaction ठीक है हम जानते हैं कि हमारे पास rate of reverse reaction जो है उसको हम R लिख सकते हैं ठीक है और वो directly proportion होता है परोड़क्ट जो है यह चुके reverse हो रहा है तो reverse में हमारे पास क्या है यह हमारे पास इसको हम लिखेंगे N O और इसके साथ जिसके coefficient है नबर और मौल उसकी क्या बन जाएंगी powers बन जाएंगी ठीक है इसी को हम rate of reverse reaction है R R is equal to proportionality का sign खतम K constant चुके reverse हो रहा है तो R यहां आजाएगा nitrogen monoxide यह इसके पर हम ऐसे यह 2 लगा देंगे ठीक है यह हमारे पास forward reaction है यह वाला और यह हमारे पास क्या हो रहा है reverse reaction वो हमने इसको ऐसे लिख लिख लिया अब हम जाते हैं के the rate of arbitration is equal to the rate of reverse reaction the rate of arbitration and the rate of reverse reaction हम लिख लेते हैं यहां पर R F is equal to R R R F जो है वो बराबर है हमारे पास K F N 2 और O2 के इस equal to हम यहां पर इसको ऐसे R F N 2 O2 और rate of reverse इसको अबना ऐसे बढ़ा करके ऐसे लिख लिख लिए rate of reverse ताकि समझ है clear हो जाए में यह हमारे पास है के R N O और इसकी पावर 2 ठीक है तो जी दो स्टूडेंट्स आगे देखें कि हम जानते हैं equilibrium constant के expression के लिए के C की value जो हम बनाते हैं हम क्या करते हैं कि हमारे पास यह जो coefficient rate constant है इन rate constant को हम एक तरफ लिख लेते हैं के F over के R के F इसको हम इधर इस वज़ आते हैं क्योंकि हमें के C की value और के C की value किसके बराबर होती है के F over के R के इसके साथ जो है यह इसके साथ यह क्या कर देंगे निचे साथ हमारे पास N2 और O2 ठीक है तो students यहां पर आप देखें कि यह जो हमारे पास K F over के R यह हमारे पास KC है तो KC के लिए हमारे पास क्या आजाएगा N O इसकी power 2 और N2 और O2 ठीक है यह हमारे पास equilibrium constant के लिए एक expression आजाता है तो आप देखें कि जो product की जानिब अशिया है उनको हमने denominator में लिखा जो reactants की जानिब अशिया है उसको हमने denominator में लिखा ठीक है इसी दरज़ जैसे मैंने यहां पर यह लिखा और इसके साथ जो coefficients है नाटोजन मॉनोसायस है तू माली के उससे इसको हमने इस मिक्स ना हो जाए हमारा समझने में असानी हो ठीक है एक वालियम नाइट्रोजन का जब तीन वालियम हाइड्रोजन के साथ मिलता है तो हमारे पास यह ammonia gas 2NH3 यह gas बनती है ठीक है same expression के students आपने सबसे पहले हम इसको यहां पर solve करते हैं क्वेशन है हमारे पास हमने क्या करना है rate of forward direction RF लिखते हैं हम उसको तोड़ा सा space दे के हमने लिखते है RF जो के directly proportional है forward में यह चीज़ है हम लिखेंगे n2 और हम लिखेंगे h2 और इसकी power हम लिखेंगे 3 क्योंकि इसके साथ क्या है 3 इसके coefficient हो इसकी क्या बन जेगी power अब मैं तोड़ा सीधर करके लिख लेता हो RF जो है sorry RF जो है यह बराबर होता है proportionality का sign खत्म किया kf हमारे पास एक constant आ गया यह होगा n2 और h2 इसकी power 3 इसके बराबर ठीक है इसी तरह से हम कहते हैं कि हमारे पास rate of reverse reaction है RR directly proportional है यह NH3 और इसकी जो है power वो हैसे हम 2 लिख ले दें तो students rate of reverse reaction ने बराबर होगा proportionality constant के RR NH3 और इसकी power आजए की 2 हमारे पास same case जिस तरह हमने अपनी पिछली equation के अंदर लिखा कि हम जानते हैं कि rate of forward reaction जो है यह बराबर होता है rate of reverse reaction के तो इसकी जगह इसकी हम value लिखेंगे kf यह हमारे पास value क्या है यह हमारे पास है जो reactants की जानी बशी है reaction N2 और H2 इसकी power 3 is equal to reactants की जानी हम लिखेंगे क्योंके reverse हो रहा है तो Kr NH3 और इसकी हम क्या लिखेंगे यहां पर scale लिखेंगे अब हम जानते हैं कि जो मारे पास rate constant हो एक तरफ आ जाएंगे variables एक तरफ आ जाएंगे हमारे पास KF over Kr is equal to यहां हमारे पास NH3 as it is रहेगा क्योंके यह product की जानी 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 होगी उसे हम कहां लिखेंगे denominator में और जो reactants की जानी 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 होगी उन्हें हम denominator में लिखेंगे तो यहां पर आप देख लें कि यह सर्फ आ की क्या हो जाएगा divide हो जाएगा और इसकी जानी जानी जो चीजे हैं यह दर आके क्यों जाएगी यहां इदर divide हो जाएगी क्योंकि यहां इसके साह multiply हो रही है तो यहां आजाएगा हमारे पास N2 और H2 इसके साथ इसके हम लिखेंगे Q इसके साथ हमारे यहां पर square तो यह जो expression है यह हमारे पास किसके बराबर होता है kf over kr यह हम जानते हैं कि हमारे पास यह बराबर होगा kc के और यह हम क्या लिख लेंगे nh3 और नीचे हमारे पास आज़ेगा n2 and h2 और इसकी power हम लिख लेंगे 3 और यह हमारे पास क्या है कुछ हमने equilibrium constant के लिए कुछ हमारे पास रेक्शन से जिसके लिए हमने इसके equilibrium constant को direct किया ठीक है यह reaction जो है equilibrium constant को हमने इसे direct किया तो इसके बाद students हमारे पास जो हमारा next topic है हमारा जो next topic है वो हम इन्शाला अपनी next video के अंदर discuss करते हैं अपना ख्यार रिखिएगा अलाहफिज